हेलो दोस्तों, नमस्ते। मैं tarot में आप सबका स्वागत करती हूँ। My soul family, my viewers, my subscribers, God bless you. Dear, आज का भी का जो वीडियो लेकर आई हूँ ये है आपके पार्टनर के late night थॉट्स आपके लिए। उनके मन में क्या है, उनके फीलिंग्स क्या है, क्या वो कहना चाहते हैं, उनकी ट्रू इंटेंशन, उनकी जो फीलिंग्स है आपको लेकर, क्या वो महसूस कर रहे हैं आपको लेकर और आपके लिए। तो कलेक्टिव रीडिंग है, सारे साइन के लोग देख सकते हैं, male female married and married सभी के लिए है। फिर भी बोलना चाहूँ, my soul sister, my soul brothers, आप अपना ख्याल जरूर रखें, अपनों अपनों का भी ख्याल रखें, अपना फ्यूचर अपना करियर पर भी फोकस करें, ठीक है। थोड़ा सेल्फ लव करें, थोड़ा मेडिटेट करें, खुद को हील जरूर करें। बी पॉजिटिव, बी स्ट्रॉन्ग। देखती हूँ late night थॉट्स, आपके पार्टनर की एनर्जी, उनका मूड, उनका एक्शन, उनके फीलिंग्स क्या है आपके लिए। एंजल्स प्लीज गाइड करें, डिवाइन गाइड करें, ऑल are के दिव्य शक्ति गाइड करें। Late night thoughts, clinging to the past. Oh my God, ये पास्ट न्यू विजन, कुछ तो हुआ है। ओ my God, stress. देखिए आपके पार्टनर खुश तो नहीं दिखाई दे रहे हैं। फर्स्ट ही कार्ड I, cleansing to the past. बोलो दुखी मन मेरे सुन मेरा कहना, जहाँ नहीं चैना वहाँ नहीं रहना, दुखी मन मेरे। आपके पार्टनर पास्ट को लेकर बहुत ज़्यादा परेशान दिखाई दे रहे हैं, ठीक है, और उनके वजह से इनके अंदर बहुत पेन हो रहा है व्यूअर्स, ठीक है, बहुत ज़्यादा पेन हो रहा है आपके पर्सन को, क्योंकि ये पास्ट से नहीं निकल पा रहे हैं, कोई भी रास्ता ढूंढ रहे हैं, कोई भी विजन क्लियर नहीं हो रहा। ये विजन भी क्लियर करना चाहते हैं, रास्ता भी क्लियर करना चाहते हैं, बट इन्हें नहीं हो रहा। स्ट्रेस, एंजाइटी, ओवर थिंकिंग और दुखी मन मेरे। तो जब आपने गलती कर ही दी तो टेंशन लेने से क्या फायदा? गलती को स्वीकार कर लो, अपने प्यार को अपनी लाइफ में बुला लो, तो ये भी नहीं होगा। तो दर्द में है आपके पार्टनर, ठीक है। पास्ट में जो गलतियां हुई है ना, उनके वजह से ज्यादा स्ट्रेस ले रहे हैं। आपके साथ जो भी इन्होंने किया है या अब तक ये कर रहे हैं, तो ये पास्ट को भुला नहीं पा रहे हैं। ये बहुत रास्ता ढूंढ रहे हैं डियर, एंजाइटी से दूर होने का, पास्ट से निकलने का।
Seven of wands, action लेने का, एक्शन के मूड में है आपके पार्टनर, क्योंकि दुखी मन मेरे सुन मेरा कहना, जहाँ इनका चैन ही नहीं है, मन ही नहीं, वहाँ रहकर क्या करना है, हैं? जिनका आपके पार्टनर का जिससे दिल मिलता है वो उन्हीं के पास रहना चाहते हैं, वो है आप। तो देखिए आपके तरफ एक्शन लेना चाहते हैं। अगर ये जिस रिलेशनशिप में है, जहां भी किसी के साथ भी है, तो ये बहुत दुखी हैं। लीगल इशू भी हो सकता है, रीयूनियन। देखिए इस कनेक्शन को बहुत ज़्यादा डीपली फील कर रहे हैं, तभी ये इतना पास्ट से नहीं निकल पा रहे हैं, सौरों की एनर्जी में है, ठीक है, इसलिए इतना इनको स्ट्रेस हो रहा है। बैलेंस और सक्सेस और आपकी तरफ बढ़ना चाह रहे हैं। सिक्स नंबर आप सब के लिए इंपॉर्टेंट है। हम्म, देखिए कार्ड, देखिए कप्स की एनर्जी है, कप्स की एनर्जी है व्यूअर्स जी, यानी इमोशंस बहुत हाई हैं आपके पर्सन के, ठीक है। कुछ भी हो, ये तो सच है कि सच्चे प्यार की जीत होती है। अपनी पावर में आएंगे, थोड़ा ईगो को कम करेंगे, क्योंकि ये इस वक्त कंफ्यूज्ड है, समझ भी नहीं आ रहा, कोई रास्ता नहीं दिख रहा, न्यू विजन, तो इन्हें कोई रास्ता नहीं दिख रहा है इस वक्त। लेकिन इस रिश्ते को, इस कनेक्शन को ये डीपली फील कर रहे हैं, जहां चाह कर भी आपसे ये डिस्टेंस मेंटेन नहीं कर रहे हैं। हो सकता है कुछ व्यूअर्स आप अपने करियर के ऊपर, अपने फाइनेंस के ऊपर, अपने फिगर के ऊपर, अपने हेल्थ के ऊपर आप फोकस कर रहे हो, है ना, और ये एनर्जी वाइब्रेट हो रही है आपके पर्सन की तरफ जो इन्हें एंजाइटी दे रही है, ठीक है। हो सकता है आपने अपने आप को चेंज करने की कोशिश की है, <clears throat> या नाइन ऑफ पेंटिकल्स है, यहाँ अपने करियर पर, ग्रोथ पर फोकस कर रहे हो और कुछ वर्ष आप अच्छी ग्रोथ भी करते हुए नजर आ रहे हो, या फिर आप अपने हेल्थ पर ज़्यादा फोकस कर रहे हो, अपनी पर्सनालिटी पर, अपने लाइफ स्टाइल पर, अपने रूटीन पर, ठीक है। अब कुछ वर्ष आप बहुत ज़्यादा नेचर से कनेक्ट होने लगे हो, या फिर आप किसी पक्षी से बात करते हो, या फिर हो सकता है नेचर से कनेक्ट होते हो। कहने का मतलब डाउन टू अर्थ वाली एनर्जी आपकी दिखाई दे रही है, ठीक है। कुछ ना कुछ अच्छा चीज गेन कर रहे हो आप अपने लाइफ में, तो ये बहुत अच्छी बात है। बट यहाँ पे आपके पार्टनर, हम्म, साइन बता देती हूँ, स्ट्रॉन्ग साइन है यहाँ पे, वॉन्स की कप्स की एनर्जी बहुत स्ट्रॉन्ग है। सबसे ज्यादा स्ट्रॉन्ग साइन जो आ रहे हैं यहाँ पे वो है पाइसेस, कैंसर, स्कॉर्पियो, ठीक है, मीन, कर्क और वृश्चिक, और एरिस, लियो एंड सैजिटेरियस, मेष, सिंह और धनु, और उसके बाद आता है कैप्रिकॉर्न, टॉरस, वर्गो यानी मकर, वृषभ और कन्या। तो ये साइन बहुत स्ट्रांग है व्यूअर्स, ठीक है।
बट एनर्जी पे जाएँ, साइन पे ना जाएँ, नहीं तो आप अपने पर्सन की एनर्जी को पिक नहीं कर पाओगे। तो यहाँ आपके पर्सन के मन में जो भावनाएँ हैं आपको लेकर, अगर आज वो आपसे बात नहीं करेंगे, बहुत एंजाइटी, बहुत स्ट्रेस, लेकिन कुछ व्यूअर्स आपके पार्टनर पास्ट से नहीं निकलने वाले हैं, क्योंकि बहुत ज़्यादा ओवर थिंकिंग भी करेंगे और अपने इस रिश्ते को याद करेंगे, बहुत इमेजिन, बहुत ज़्यादा आपके फोटो को देखकर सैड हो जाना। इवन कि मुझे लग रहा है जो सौरों की एनर्जी यहाँ पे ये एनर्जी जो दिखाई दे रही है, ये कभी-कभी इमोशनल भी हो सकते हैं आपके फोटो को देखकर, इस रिश्ते को लेकर कि आपने बहुत कुछ किया है। ये रिश्ते, ये जो आप दोनों का रिश्ता है, इसका जो रिलेशनशिप का जो बॉन्ड है ना, ये बहुत स्ट्रांग है, ठीक है। समय सपोर्ट नहीं कर रहा, अलग बात है, क्योंकि देखो ये थ्री डी दुनिया भैया, तो ये हर इंसान को अपने अपने लाइफ के अपने अपने ऑब्स्टिकल होते हैं, कर्मा होते हैं, ब्लॉकेज होते हैं। तो उसी प्रकार ये पर्सन आपके फोटो से बहुत बात करने वाले हैं, लेकिन इन्हें एंजाइटी, डिप्रेशन भी हो सकता है, स्ट्रेस भी बढ़ सकता है, क्योंकि ये, ये फोटो अगर देखकर बात कर रहे हैं, इमेजिन कर रहे हैं और कोई रास्ता ढूंढ रहा, कोई रास्ता नहीं निकल रहा है, जिस वजह से ये ज़्यादा मेंटल स्ट्रेस ले सकते हैं। और ये इनके मन में होगा डियर, उसके बाद इनके मन में बदलाव जो आने वाले हैं वो है ऑफर, एक्शन, न्यू बिगिनिंग को लेकर, मैरिज को लेकर, कमिटमेंट को लेकर, ठीक है। हो सकता है कुछ प्रॉब्लम्स आ रही उनके आप दोनों के रिलेशनशिप में कि कोई एक दूसरे से, हो सकता है कोई यहाँ मैरिड है या आप दोनों हस्बैंड वाइफ या फिर आप मैरिड हो या दोनों मैरिड हो, कुछ भी हो सकता है। वो भी एक परेशानियां आ रही है, चाहत तो बहुत, प्यार तो बहुत, रिश्ता बहुत गहरा, बट कुछ ना कुछ ऑब्स्टिकल आ रहे हैं, ठीक है। लेकिन कुछ वर्ष आप अपने लाइफ में चेंजेस लेकर आ रहे हो, जिस वजह से आपके पार्टनर बहुत दुखी है, बहुत उदास है, शायद आपका वो प्यार वो अटेंशन उन्हें नहीं मिल रहा। हो सकता है आप अपने करियर पे, अपने अपने लाइफ में काफ़ी हार्डवर्क कर रहे हो, मेहनत कर रहे हो, कुछ ना कुछ आपके पर्सनालिटी में निखार आता हुआ नजर आ रहा है, यानी कि कुछ ना कुछ आपने बदला है, आपने ग्रो किया है, ठीक है, आपने ग्रो किया है। यहाँ पे ये एनर्जी है, यानी कि ट्रू इंटेंशन आपकी कहीं ना कहीं सही है। तो आप में बदलाव काफ़ी मैं देख पा रही हूँ, क्योंकि नाइन ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी है। देखिए ये पर्सन आपको ऑफर करना चाह रहे हैं, आपकी तरफ एक्शन लेना चाहते हैं। देखिए यहाँ पे हो सकता है कि इनके लाइफ में कुछ ऐसे परेशानियां हैं जो अगर ये मैरिड है तो हो सकता है लीगल इशू चल रही है, हो सकता है ये पर्सन आपको न्याय नहीं दे पा रहे हैं, लेकिन इनके मन के जो मनसा है जो आपको लेकर बिल्कुल निगेटिव नहीं है, आपको लेकर बिल्कुल पॉजिटिव है, बट ये आपको स्पाइक कर रहे हैं, आपको प्यार ऑफर करना चाहते हैं। इमोशंस बहुत स्ट्रांग है, ठीक है, इमोशंस बहुत स्ट्रांग, बट इनको कोई रास्ता नहीं मिल रहा कि आप तक कैसे पहुंचे और आपको कैसे न्याय दें, कैसे आपके साथ जस्टिस करें। तो ये आपसे रियूनियन चाह रहे हैं, ठीक है। तो देखिए डियर, ये एनर्जी तो आ रही है लेट नाइट थॉट्स की, लेकिन मुझे यहाँ पे सिक्स नंबर इंपॉर्टेंट इसलिए दिखाई दे रहे हैं, हो सकता है ये रात की एंजाइटी आने वाले टाइम में इनकी रिलीज हो सकती है, क्योंकि मुझे यहाँ पे दिख रहा है रियूनियन होने वाली है, ठीक है। और ये स्ट्रेस से निकलना चाहते हैं, कोई चांस नहीं छोड़ना चाहते हैं, क्योंकि इनकी स्ट्रेस बढ़ती जा रही है, ओवर थिंकिंग बढ़ती जा रही है, कंप्लीशन नहीं मिल पा रही है, तो ये कंप्लीशन की तैयारी करते हुए दिखाई देने वाले हैं। और ये आपकी तरफ बढ़ने की भी तैयारी कर रहे हैं, ठीक है, क्योंकि हर द लवर्स की एनर्जी है और ये सिक्स ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी है। तो कहने का मतलब आप उन्हें बहुत ज़्यादा अपने तरफ अट्रैक्ट कर रहे हो, या फिर हो सकता है आप अपने ऊपर काम कर रहे हो, या मैनिफेस्टेशन कर रहे हो, या अपनी पर्सनालिटी पर, अपने सेल्फ लव पर फोकस कर रहे हो। तो कहीं ना कहीं इन्हें अब एंजाइटी होने लगी है और ये पास्ट से नहीं निकल पा रहे हैं। आज late night आपके पार्टनर पिछली बातों को याद कर कर वो भूल नहीं पा रहे हैं, क्योंकि जो आपने दिया है वो उन्हें पाना चाहते आज भी, ठीक है। तो मैरिज से रिलेटेड भी सोच रहे हैं, या फिर ये मैरिड है या आप मैरिड हो या आप दोनों हस्बैंड वाइफ दिख रहे हो। यहाँ पे दिखाई दे रहा है कि आपका रिश्ता जो है पास्ट लाइफ कनेक्शन है, ठीक है, past to past life connection है, जो कि कुछ ब्लॉकेज आपके रिलेशनशिप में है जो वो रिलीज नहीं कर पा रहे हैं। कुछ वर्ष आपके पार्टनर को भी अपने ऊपर काम करना चाहिए, क्योंकि दोनों इक्वल प्यार है तो इक्वल इक्वल चलना चाहिए। तो कुछ क्लिंजिंग टू द पास्ट, कुछ व्यूअर्स आपके पार्टनर को कुछ ना कुछ क्लियर करना होगा, पास्ट को रिलीज करना होगा, तब जाके आपकी परमानेंट यूनियन होगी। क्योंकि आपके पार्टनर की कमी यहाँ बहुत स्ट्रांग दिखाई दे रही है, क्योंकि ओवर थिंकिंग भी है, पास्ट से नहीं निकल पा रहे और न्यू विजन, कहने का मतलब रास्ता तो ढूंढ रहे हैं लेकिन इन्हें रास्ता नहीं मिला, जिस वजह से स्ट्रेस स्ट्रेस ले रहे हैं, उदास हैं, दुखी हैं, मन बहुत उदास है, ठीक है। लेकिन आपको लेकर जो स्ट्रॉन्ग बॉन्ड महसूस कर रहा है इन्हें, ये है सोलमेट का, ट्विन का। देखिए टू ऑफ कप्स और सिक्स ऑफ कप्स और यहाँ पे आ गया द लवर्स। ये बहुत गहरा कनेक्शन है जो, जो एक दूसरे से आप मिले हो तो ऊपर वाले ने ही मिलाया है, और ये बहुत गहरा रिश्ता है, स्ट्रॉन्ग रिश्ता है। तो ये रिश्ते के बारे में काफ़ी सोच रहे हैं, क्योंकि देखिए ये पर्सन हो सकता है कि ईगो से डील करता, आपसे क्लियरिटी नहीं देता या देती है, जो भी हो, लेकिन ये द फूल की एनर्जी में आपकी तरफ बढ़ना चाहते हैं कि होता है ना कि जो होगा देखा जाएगा। तो ये रात की एनर्जी के बाद इनके एनर्जी में चेंजेस भी आने वाले हैं, क्योंकि आपसे हर हाल में मिलना चाहते हैं, आपकी तरफ बढ़ना चाहते हैं, एक्शन लेना चाहते हैं, और इस रिश्ते में हंड्रेड परसेंट है कि वो सक्सेस चाहते हैं। और सिक्स नंबर आप सबके लिए इंपॉर्टेंट है, सिक्स नंबर बैलेंस का है, ठीक है, ये बैलेंस का है। और कुछ व्यूअर्स मुझे लग रहा है कि आपके करियर में भी ग्रोथ हो रही है या आपका फाइनेंस अच्छा हो रहा है, और हो सकता है कुछ आपकी ग्रोथ हो रही है जो कि ये है अबंडेंस से रिलेटेड, ठीक है, चाहे अबंडेंस से रिलेटेड हो या फिर आपकी अपनी सेल्फ लव की ग्रोथ हो या फिर करियर को लेकर कुछ अच्छी मतलब आपकी ग्रोथ होती हुई नजर आ रही है। तो आप प्रोग्रेस <clears throat> कर रहे हो, <clears throat> आप आगे बढ़ रहे हो और आपकी तरफ न्याय भी मिलेगा, ठीक है, आपकी तरफ जस्टिस भी होगा, न्याय मिलेगा। लेकिन आप वैसे ही इस एनर्जी में चलते रहें, आगे बढ़ते रहें, नाइन ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी में जरूर रहें और द फुल की एनर्जी में भी चले, क्योंकि एंजाइटी डिप्रेशन में आपको कुछ नहीं मिलना है। जब आप द फुल की एनर्जी में रहेंगे, नाइन ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी में रहोगे तो सब कुछ मिलेगा। तो बहुत व्यूअर्स आपके पार्टनर जो है late night थॉट्स की एनर्जी में स्ट्रेस ले रहे, लेकिन आपको भूल नहीं पा रहे हैं, आप तक पहुंचने का एक नया रास्ता ढूंढ रहे हैं। लेकिन मुझे लग रहा है कि इस एनर्जी से निकलने के बाद आपके पार्टनर आपसे रियूनियन चाह रहे हैं, आपकी तरफ बढ़ना चाह रहे हैं, एक्शन लेना चाह रहे हैं, ऑफर करना चाह रहे हैं और प्यार और रोमांस भी बहुत ज़्यादा फील कर रहे हैं। आप दोनों सेपरेशन में हो तो बहुत जल्द आप लोग का सेपरेशन खत्म भी होने वाला है।
तो आपके पार्टनर late night बहुत ज़्यादा आपको लेकर याद करें। इवन कि ये रो भी रहे होंगे स्ट्रेस की वजह से, जैसे लगता है ना कोई बंदा सामने आ जाए तो मैं उसे छोड़ू ना, लेकिन मुझे तू चाहिए, बस तू चाहिए, ये वाली एनर्जी है। तो ये रास्ता ढूंढ रहे आप तक पहुंचने का डियर। कोई परेशानियां है, कोई ऑब्स्टिकल है, तो कोई ना कोई रास्ता ढूंढे कि आपकी तरफ बढ़ें, उदास मन को हील करें और किसी का ये सपोर्ट भी ले सकते हैं, ये किसी का सपोर्ट भी ले सकते हैं। तो व्यूवर्स, रात कट जाए उसके बाद देखिए आपके पार्टनर के लाइफ, आपके रिलेशनशिप में क्या कुछ चेंजेस आने वाले हैं। रीयूनियन के चांसेस तो दिखाई दे रहे हैं, बट आप लोग पॉजिटिव रहें और अपने ऊपर फोकस करें। तो ये है late night आपके पार्टनर की एनर्जी। वीडियो अच्छी लगे डियर तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you so much and God bless you.